कावड यात्रा दोहसार चौबिस को देखते हुए यूपी की सरकार बड़े कदम उठा रही है साशन प्रशासन की ओर से लगातार नए नए दिशा निर्देश चारी किये जा रहे है सबसे पहले मुझफरपुर में नियम तै किये गए थे यहां पुलिस की ओर से जारे आदेश में कहा गया कि मालिक को अपना नाम दुकान पर लिखना होगा अब इस आदेश को पूरे यूपी में लागू करने की बात सामने आई है सीम योगी ने निये निर्देश में कहा है कि पूरे राज़ में कावड रूट पर दुकानदारों को नेम प्लेट लगाना होगा सभी कावड रूट पर दुकानदारों को अपना नाम और अपनी पहचान बतानी होगी ऐसा कावड यात्रियों की आस्था और सुचिता को बरकरार रखने के लिए किया गया है इसके साथ ही यूपी सरकार ने चेतावनी दी है कि हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट बेशने वालों पर कारवाये भी होगी दुकान संचालकों पर मालिक का नाम और पहचान लिखना होगा कावड यात्रियों की आस्था का ध्यान रखते हुए यह फैसला लिया गया है यूपी के बाद अब उत्राखंड सरकार ने भी यही फैसला लिया है अब उत्राखंड राज में दुकानदारों को अपनी दुकान के आगे नाम लिखना होगा देखे कावड की जो हमारे तैयारिया हैं इसके संब्ध में जो होटल डाबे हैं रस्टरंस हैं और साथ में जो रेडिय ठेली वाले जो कावड मार्क पर लगाते हैं उनको लेके हम लोगों के दुवारे एक जिनरल स्ट्रिक्शन दिया गया है कि वो अपनी जो शॉप से उसना प्रोप्राइटर्स का नाम लिखेंगे और ऐसा ना करने की स्थितों के खिलाफ हम लोगों का कारवाई भी करेंगे और क्योंकि कई बार विवाद की स्थिती इस से उत्पन होती है उस चीज को हम लोगों के दुवारे रिक्शन दिया गया है यहां दुकानदारों का वेरिफिकेशन भी तेजी से किया जा रहा है साथी पुलिस प्रशासन ने हाईवे पर बने धाबों का वेरिफिकेशन शुरू कर दिया है नारसन से लेकर हरिद्वार, कावडपटरी, हाईवे पर कई दुकाने और धाबे हैं यहां भी धाबा संचालक और दुकानदारों को अपनी नेम प्लेट लगवानी होगी यहां प्लेट लगवानी होगी